नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है, third क्वार्टर में Canara Bank का प्रॉफिट Quarterly बेसिस पर 56.6 परसेंट बढ़कर 696.1 crore रुपीस हो गया है, जबकि सेकेंड क्वार्टर में ये 444.4 crore रुपीस रहा था। third क्वार्टर में बैंक की इंटरेस्ट इनकम 3.4 परसेंट घटकर 6,081 crore रुपीस रही है, जो कि सेकेंड क्वार्टर में 6,296.5 crore रुपीस रही थी। इसके अलावा third क्वार्टर में बैंक का ग्रॉस एनपीए 8.23 परसेंट से घटकर 7.46 परसेंट पर आ गया है। वहीं नेट एनपीए 3.42 परसेंट से घटकर 2.64 परसेंट पर रहा है। नेक्स्ट अपडेट है, third क्वार्टर में EMAMI का प्रॉफिट Annual Basis पर 44.6 परसेंट बढ़कर 208.9 crore रुपीस हो गया है, जबकि लास्ट ईयर के third क्वार्टर में ये 144.4 crore रुपीस रहा था। third क्वार्टर में कंपनी ने four rupees per share interim dividend का अनाउंसमेंट भी किया है। कंपनी की इनकम third क्वार्टर में 14.9 परसेंट की बढ़त के साथ 933.6 crore रुपीस रही है, जो कि लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में 812.6 crore रुपीस रही थी। third क्वार्टर में कंपनी का इबिटा 28.9 परसेंट बढ़कर 340.2 crore रुपीस हो गया है, जो कि लास्ट ईयर के third क्वार्टर में 264 crore रुपीस रहा था। नेक्स्ट अपडेट है, Sterling and wilson solar ने Oman में 25 Megawatt का solar power project शुरू किया है। 25 Megawatt के इस solar power project को ग्लोबल एनर्जी कंपनी शेल ने एसडब्ल्यूएसएल को दिया था। एसडब्ल्यूएसएल के डायरेक्टर और ग्लोबल सीईओ विकेश ओगरा के अकॉर्डिंग Oman में अर्बनाइजेशन के साथ ही एनर्जी की डिमांड तेजी से बढ़ रही है। ये देश अपनी पावर जनरेशन कैपेबिलिटीज का एक्सपेंशन रीन्यूएबल एनर्जी पर बेस्ड प्रोजेक्ट्स के जरिए करना चाहता है। कंपनी ने जून 2020 में Oman में अपना पहला 125 Megawatt का solar power project शुरू किया था। नेक्स्ट अपडेट है, Chinese social media company ByteDance ने भारत में अपना बिजनेस बंद करने का ऐलान किया है। भारत में टिकटॉक और हेलो ऐप की ओनरशिप रखने वाली इस कंपनी की सर्विसेज पर रिस्ट्रिक्शंस जारी हैं। टिकटॉक के global interim chief Vanessa Pappas और ग्लोबल बिजनेस सॉल्यूशंस के वाइस प्रेसिडेंट ब्लेक चैंडली ने एम्प्लॉइज को भेजे एक ईमेल में कंपनी के डिसीजन के बारे में बताया कि वो टीम साइज को कम कर रही है और इस डिसीजन से भारत के सभी एम्प्लॉइज अफेक्ट होंगे। ऑफिसर्स ने कंपनी की भारत में वापसी पर अनसर्टेनिटी एक्सप्रेस की, लेकिन कहा कि आने वाले टाइम में वापसी होने की उम्मीद बनी हुई है। नेक्स्ट अपडेट है, India Cements ने अपने Quarter Results अनाउंस कर दिए हैं। third क्वार्टर में कंपनी लॉस से प्रॉफिट में आई है। फाइनेंशियल ईयर 2020-21 के third क्वार्टर में कंपनी का stand alone profit 62 crore rupees रहा है, जबकि लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में कंपनी को 5.4 crore रुपीस का लॉस हुआ था। फाइनेंशियल ईयर 2020-21 के third क्वार्टर में कंपनी का स्टैंड अलोन रेवेन्यू 2.6 परसेंट घटकर 1,160 crore रुपीस रहा है, जो लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में 1,191.1 crore रुपीस रहा था।
Annual basis पर कंपनी का इबिटा 67.3 परसेंट से बढ़कर 215 करोड़ रुपीस रहा है, जो लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में 128.7 करोड़ रुपीस रहा था। वहीं Annual Basis पर इबिटा मार्जिन 10.8 परसेंट से बढ़कर 18.6 परसेंट रहा है। नेक्स्ट अपडेट है, vehicle manufacturer company Tata motors ने अपनी नई SUV Safari के लिए बुकिंग्स और लॉन्च डिटेल्स डिस्क्लोज कर दी हैं। कंपनी के अकॉर्डिंग इसकी बुकिंग्स अगले महीने से शुरू होने वाली हैं। कंपनी का कहना है कि नई Safari उस डी एट प्लेटफॉर्म पर तैयार की गई है जिसका इस्तेमाल लैंड रोवर में किया जाता है। कंपनी ने कहा है कि ये प्लेटफॉर्म फ्यूचर में इसे इलेक्ट्रिक फॉर्मेट प्रोवाइड करने या ऑल व्हील ड्राइव वर्जन में चेंज करने की सहूलियत देता है। कंपनी का एक दूसरा स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल हैरियर भी इसी डी एट प्लेटफॉर्म पर बेस्ड है। इस मॉडल के लिए बुकिंग 4 फरवरी से शुरू होगी और इसकी सेल फरवरी एंड तक शुरू होने की उम्मीद है। नेक्स्ट अपडेट है, global financial services provider company HSBC ने Gujarat में Gandhinagar शहर के पास Gift City में अपनी International Banking Unit का इनॉग्रेशन किया है। HSBC भारत के Gift City में ब्रांच शुरू करने वाले शुरुआती ग्लोबल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में से एक है। कंपनी के अकॉर्डिंग वो recently established International Financial Services Centre Authority से लाइसेंस प्राप्त करने वाला पहला बैंक है। Gift City में HSBC की आईबीओ ब्रांच 27 जनवरी यानी आज से कामकाज शुरू करेगी। नेक्स्ट अपडेट है, Corona की वजह से Indian Economy में बड़ी गिरावट देखने को मिली है, लेकिन 2021 में Indian Economy की growth rate 2 Digits में जा सकती है, ऐसा अनुमान इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का है। आईएमएफ का कहना है कि Indian Economy चाइना को भी पीछे छोड़ सकती है। सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा 1 फरवरी को 2021-22 के लिए एनुअल बजट पेश किया जाएगा, जिसमें अब सिर्फ कुछ ही दिन बचे हैं। इससे पहले दो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस ने Indian Economy के बारे में अच्छी खबर दी है। अब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने 2021 में Indian Economy के 11.5% रहने का अनुमान लगाया है, जबकि यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन ने इसके 7.3% रहने का अनुमान जताया था। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन खत्म होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू।